जब भी आपके बच्चे की नाक बंद होती है या उसको मामूली सर्दी जुकाम होता है और आप अपने डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो कुछ नाक में डालने वाली दवाइयाँ यानी नेज़ल ड्रॉप लिखता है। और मेजॉरिटी ऑफ टाइम्स मतलब अधिकांश क्या होता है कि जब उस बच्चे को दोबारा वही दिक्कत होती है तो घर में जो दवाइयाँ ऑलरेडी रखी हैं वो नेज़ल ड्रॉप सर्दी खांसी में नाक बंद होने पे हम उसको रेगुलर देने लगते हैं। तो आज हम यह देखेंगे कि क्या यह दवाइयाँ जो नाक की खोलने की दवाइयाँ होती हैं, नेज़ल ड्रॉप होती हैं, वो कितनी सुरक्षित होती हैं और क्या हम उनको बिना डॉक्टर की एडवाइस के घर में दे सकते हैं। नेज़ल ड्रॉप दो तरीके की होती हैं। एक नेज़ल ड्रॉप जो नॉर्मल सलाइन या नमक के पानी की नेज़ल ड्रॉप होती है और दूसरा नेज़ल डीकंजेस्टेंट। ये एक तरह की दवा होती है जिसमें xylometazoline नाम का केमिकल कंपाउंड होता है। तो जो नमक का पानी है या नॉर्मल सलाइन नेज़ल ड्रॉप है वह बहुत हद तक सुरक्षित है। आप उसको घर में बच्चे की नाक बंद होने पर या नॉर्मल सर्दी जुकाम होने पर आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बट जो दूसरे कैटेगरी की दवा है यानी नेज़ल डीकंजेस्टेंट जिसमें xylometazoline होता है, वह बिना डॉक्टर के सुझाव के या घर में यदि आपने शुरू भी कर दिया है तो ओकेजनली ही यूज़ करना चाहिए, क्योंकि उसके काफ़ी साइड इफ़ेक्ट होते हैं। उसके साइड इफ़ेक्ट में कभी-कभी नाक से खून भी आ सकता है, एट्रोफिक राइनाइटिस भी हो सकता है तथा उसके साइड इफ़ेक्ट कभी-कभी हार्ट और हमारे सीवीएस सिस्टम में भी हो सकते हैं।